हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी के लगातार फ़ोन आ रहे थे एक न्यूज़ को लेकर, और ये न्यूज़ है इंडियन एक्सप्रेस की। बच्चों आइए आपको फटाफट दो मिनट में बताता हूँ कि ये पूरा माजरा है क्या आखिर। प्यारे बच्चों, एक बच्चे ने आरटीआई करी और उसमें neet की डेट के बारे में पूछा। तो प्यारे बच्चों, जो एनटीए की तरफ से रिप्लाई आया वो रिप्लाई का मामला है पूरा ये। जैसा कि यहां पर लिखा हुआ है, NEET 2021 to be held on August 1 confirms NTA in an RTI reply. तो उस बच्चे को एनटीए ने रिप्लाई करते समय कहा कि अभी आपका एग्जाम फर्स्ट ऑफ अगस्त को ही है। और बात ऑब्वियस भी है कि एनटीए तो वही आंसर देगा जो ऑफिशियल डेट होगी ही, अगर जब तक कोई चेंज की नोटिस नहीं आती है तो। प्यारे बच्चों देखिए, यहां पर एक दो बातें और आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और वो बातें इंपॉर्टेंट है। देखिए यहां पर लिखा है, answering an RTI query by medical student, the NTA said there is no change in schedule of NEET, यानी अभी neet के शेड्यूल में कोई बदलाव नहीं है। As per the public notice dated March 12 2021, आपका exam stands to be conducted on August 1 2021। तो एनटीए ने साफ कहा कि आ, अभी तक कोई चेंज नहीं है, अभी तक आपका एग्जाम फर्स्ट ऑफ अगस्त वही शेड्यूल है। एक और आगे इंपॉर्टेंट बात, if the exam will be required to be postponed due to unavoidable circumstances, the same would be on their website, the NTA responded. यानी एनटीए ने कहा अगर किसी कारण से एग्जाम को पोस्टपोन करना पड़ता है तो वो एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू ही आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। प्यारे बच्चों, एक बात और यहां पर इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से देखिए। At the same time the aspirants are worried that the NTA has still not released the NEET application form. इस न्यूज में यह भी डिस्कस किया गया कि आप जैसे प्यारे प्यारे फ्यूचर डॉक्टर्स बिल्कुल चिंता में हैं कि अगर 1 अगस्त को ही एग्जाम होगा तो अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म क्यों नहीं आए, उसके बारे में क्या है देखिए। The NTA said that in the process of consulting with concerned ministries for the finalizing the date of launch the online application form for NEET, यानी एनटीए कंसर्न मिनिस्ट्रीज से लगातार डिस्कशन में है कि आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म या रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने की डेट क्या हो। तो प्यारे बच्चों, ये दो इंपॉर्टेंट बातें हैं। यहां से एक बात तो साफ है, बात साफ ये कि अभी आपको एग्जाम अपना फर्स्ट ऑफ अगस्त को ही कंसीडर करना चाहिए और फर्स्ट ऑफ अगस्त को मानकर लगातार पढ़ते रहें। अगर कोई चेंज होगा तो जैसा बताया गया इस नोटिस में, वो आपको एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। और ऐसा लगता है कि जो भी होगा अच्छा ही होगा, इसलिए मैं आप सबसे कहना चाहूंगा कि इस रिप्लाई में तो एनटीए ने कहा कि फर्स्ट ऑफ अगस्त को ही एग्जाम होगा, तो आप लोग फर्स्ट ऑफ अगस्त मानकर ही लगातार अपने एग्जाम के लिए पढ़ते रहें। थैंक यू बच्चों, all the best for NEET 2021। Thank you.